जहाँ छत्तीसगढ़ की जनता से जुड़ी ये खबर रायपुर से तेईस टंकियों से मरम्मत काम के चलते आज शाम पेयजल सप्लाई नहीं होगी। मरम्मत के बाद इकतीस जनवरी की सुबह पेयजल सप्लाई सामान्य हो जाएगी। तो ये आम लोगों से जुड़ी ये खबर आपको बता रहे हैं, अमृत मिशन योजना के तहत Intake Well में दो नए पैनल स्थापना का काम कराया जाएगा और इसी के चलते पेयजल आपूर्ति प्रभावित रहेगी, जिसके चलते रहवासियों को थोड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो राजधानी रायपुर में तेईस टंकियों से मरम्मत काम के चलते आज शाम पेयजल सप्लाई नहीं होगी। मरम्मत के बाद इकतीस जनवरी की सुबह पेयजल सप्लाई सामान्य हो जाएगी, लेकिन आज पेयजल सप्लाई नहीं रहेगी। कई इलाके ऐसे हैं जहां पानी की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। और इसी खबर पर और भी ज्यादा जानकारी हम लेंगे। हमारे साथ हमारे न्यूज एडिटर रायपुर से अभिषेक शुक्ल जी लाइव जुड़ गए हैं, सीधे उनका रुख करते हैं। अभिषेक जी, अमृत मिशन योजना के तहत Intake Well में दो नए पैनल स्थापित किए जा रहे हैं और उसके चलते रहवासियों को पानी की समस्या का सामना करना पड़ सकता है। कौन-कौन से ऐसे इलाके हैं जहां सबसे ज्यादा पेयजल आपूर्ति प्रभावित रहेगी और क्या उसको लेकर कोई इंतजाम किए गए हैं?
देखिए, आज Intake Well में दरअसल दो नए पैनल की स्थापना होनी है। इस वजह से जो जल कार्य है वो बाधित रहेगा। उसके अलावा गर्मियाँ आने वाली हैं, तो इन गर्मियों को देखते हुए मेंटेनेंस का काम चलना है, इसीलिए शाम की पानी की जो आपूर्ति है एक बड़े इलाके में बाधित रहेगी। सुबह ये इन इलाकों को पानी ज़रूर मिलेगा और इस बात की सूचना पहले से दे दी गई है ताकि लोग अपना इंतज़ाम करके रखें। तो शाम को ये पानी बाधित रहेगी। एक बड़ा इलाका है जो कि पानी से बाधित रहेगा और इनको आपको बता दूं, इलाकों में भाटागांव, चंगोरा भाटा, कुशालपुर, डीडी नगर, ईदगाह भाटा से लेकर आमा सिवनी, देवपुरी ओवरहेड तक के इलाके शामिल हैं जहां पानी नहीं मिलने वाला है। ये रूटीन प्रोसेस होती है जया Intake Well में, क्योंकि अमृत मिशन योजना के तहत दो नए पैनल लगाने थे और उसके अलावा गर्मी के पहले फिल्टर प्लांट में मेंटेनेंस का काम चलता है, इसलिए इस प्रकार की रूटीन प्रोसेस चलती है। और कई बार ऐसा होता है कि गर्मियों से पहले मेंटेनेंस की वजह से पानी को बाधित किया जाता है एक समय के लिए। उसी, उसी के तहत रूटीन प्रक्रिया के तहत आज शाम को इन इलाकों में पानी नहीं रहेगा। सुबह ज़रूर इस जगह पर पानी मिलेगा और उसके बाद शाम के बाद कल सुबह फिर से वापस सभी को पानी मिल जाएगा।
बिल्कुल अभिषेक जी, ये बहुत अच्छी बात है कि पहले से सूचित कर दिया गया है, इसलिए आम लोगों ने अपनी व्यवस्थाएं पूरी कर ली होंगी। फिलहाल शुक्रिया आपका इस तमाम जानकारी के लिए। तो आपको बता दें कि रायपुर में लगभग तेईस ऐसी कॉलोनी है जहां पर पानी की सप्लाई बाधित हो सकती है। बताया जा रहा है कि अमृत मिशन योजना के तहत Intake Well में दो नए पैनल स्थापित किए जाएंगे। हालांकि रूटीन प्रोसेस है और इसीलिए ये जो पानी की सप्लाई है वो बाधित होगी, लेकिन मरम्मत के बाद इकतीस जनवरी यानी कि केवल शाम तक का ही समय है जब ये परेशानी होगी। उसके बाद मरम्मत के बाद इकतीस जनवरी की सुबह पेयजल सप्लाई सामान्य हो जाएगी।